Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel sahosoft solutions पर और आप देख रहे हैं हमारा Angular 10 का full tutorial series.
अगर आप Angular में अपना सफल करियर बनाना चाहते हैं तो आज ही रजिस्टर कीजिए साहोसॉफ्ट के ऑनलाइन कोर्सेज के लिए, क्योंकि हमने तैयार किया है एक कस्टमाइज ट्रेनिंग प्रोग्राम जहां पर आपको मिलती है कॉर्पोरेट लेवल की नॉलेज, साथ ही साथ में आप काम करते हैं रियल लाइफ प्रोजेक्ट्स पे। तो आज ही ज्वाइन कीजिए साहोसॉफ्ट के ऑनलाइन कोर्सेज के लिए। Link is in the description below.
दोस्तों, जैसा कि इस सीरीज के पिछले वीडियो में हमने कंटेंट प्रोजेक्शन और एनजी कंटेंट के बारे में देखा, हमने अलग-अलग तरीके से एग्जांपल करके भी देखा कि किस तरीके से एनजी कंटेंट यूज करते हैं और इसका क्या बेनिफिट होता है, उसको हमने डिटेल्स में देखा कि किस तरीके से हम एनजी कंटेंट यूज करते हैं, कैसे हम कंटेंट प्रोजेक्शन को यूज में लाते हैं, राइट। तो अगर आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो एक बार जरूर विजिट कर लीजिए उसको, मैं आपको रिकमेंड करूंगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और मोस्टली यूज होता है प्रोजेक्ट में और उसका बहुत ही बेनिफिट होता है और आजकल इंटरव्यू में भी बहुत पूछे जाते हैं, राइट। तो उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसको एक बार विजिट कर लें। और आज आपके लिए मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूँ, राइट। बहुत सारे व्यूअर के रिक्वेस्ट पर, और ये बहुत मोस्टली यूज हो जाता है और बहुत पूछे जाते हैं कि हम jQuery को अपना कैसे इंपोर्ट करें, कैसे यूज में लाएं, मीन्स कि हमें क्या-क्या करना होगा। तो इन सारे चीजों को हम देखेंगे इस वीडियो tutorial में कि हम jQuery को कैसे इंस्टॉल करेंगे, कहां पर पाथ सेट करेंगे, इंस्टॉल होने के बाद कहां पर डेटा स्टोर होता है इसका, मीन्स कि सारे फाइल कहां पर स्टोर होता है, उसका पाथ हम कैसे सेट करेंगे, कहां करेंगे और इसको इंपोर्ट कैसे करेंगे, राइट। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि हम jQuery को इंपोर्ट करेंगे कैसे और इसको कैसे यूज में लाएंगे। इन सारे चीजों को हम इस वीडियो tutorial में देखेंगे, इंस्टॉल भी करेंगे, इंपोर्ट भी करेंगे, पाथ भी सेट करेंगे और यूज भी करेंगे। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं इस वीडियो tutorial को स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब ऐप और ईमेल में मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो tutorial को। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि jQuery को यूज में लाने के लिए हमें क्या करना होगा। तो सबसे पहले हमें इसको इंस्टॉल करना होगा, राइट। तो इसका कमांड होता है दोस्तों कि npm install jQuery dash dash save, means कि इस कमांड को जैसे ही हम अपने कमांड लाइन में या टर्मिनल में जाकर इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो हमारे एप्लीकेशन में jQuery install हो जाएगा। इसको मैं बाकायदे इंस्टॉल करके दिखाऊंगा आपको। पहले मैं आपको थ्योरेटिकल पार्ट बताता हूं कि हमें क्या-क्या करना होगा, उसके बाद प्रैक्टिकल करके देखेंगे इस वीडियो tutorial में, तो इससे आपका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और आप भी इजीली अपने एप्लीकेशन में jQuery use कर पाएंगे, राइट। तो सबसे पहले दोस्तों हमें npm install jQuery dash dash save ये कमांड चलाना होगा। तो क्या होगा, थोड़ा सा टाइम लगता है और हमारे एप्लीकेशन में jQuery install हो जाएगा। jQuery install होने के बाद जो हमारा फोल्डर होता है नोड मॉड्यूल्स, उसमें जाकर मैं आपको दिखाऊंगा कि उसमें इसका फोल्डर बन जाता है।
राइट। तो उसमें फोल्डर बन जाता है और वहां पर jQuery का फाइल अवेलेबल होता है। तो वही मैं बता रहा था कि कहाँ पर इसका फाइल स्टोर होता है, कहाँ पर इसका डेटा रहता है, राइट। उसके बाद अगला काम होता है, दूसरा का वर्क होता है हमारा कि Angular dot Angular C L I dot JSON file में हम जाएंगे और वहां पर स्क्रिप्ट को ढूंढेंगे, जो प्रॉपर्टी होता है स्क्रिप्ट उसको ढूंढेंगे और उसके अंदर हम अपने इस पाथ को आप नीचे देख रहे हैं कि ng module slash jQuery slash dist slash jQuery dot min dot J S, ये फाइल जहां पर अवेलेबल है, कहां पर है, एनजी मॉड्यूल के अंदर एक फोल्डर बना होगा jQuery, jQuery अंदर डिस्ट बना होगा, उसके अंदर jQuery dot min dot J S, मैं इसको दिखाऊंगा। ये फाइल कॉपी करके हम अपने स्क्रिप्ट के अंदर डाल देंगे। कहां पर स्क्रिप्ट प्रॉपर्टी होगा, Angular C L I dot JSON. दोस्तों ये नोट करने वाली चीज है, अगर आप इसको नोट कर सकते हैं नोट कर लीजिए और लिख लीजिए, क्योंकि ये चीजें पूछे जाते हैं। और जल्दी हमारा एक वेबसाइट आ रहा है, वहां से भी इसको आप इजीली नोट कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, राइट। तो दोस्तों इसके बाद जो वर्क करना होगा, ये तो हमने क्या क्या इंस्टॉल किया और इसका पाथ सेट कर लिया, राइट। एक चीज मैं आपको एक और भी नोटिस कराऊं आपको कि अगर आप अपने एप्लीकेशन में बूटस्ट्रैप यूज करना चाहते हैं या फिर ऑलरेडी बूटस्ट्रैप यूज किया हुआ है, तो पहले जब वहां पर स्क्रिप्ट के अंदर बूटस्ट्रैप का जो जेएस फाइल आपने इंसर्ट कर रखा होगा या फिर इंसर्ट करेंगे, तो वहां पर आपको एक नोटिस करने की जरूरत होगी कि वहां पर jQuery के फाइल पहले रखेंगे, उसके बाद बूटस्ट्रैप का फाइल रखेंगे, तभी ये प्रॉपर वर्क करेगा। नहीं तो अगर आपने बूटस्ट्रैप को पहले रख लिया उसके बाद jQuery को रखा तो फिर वर्क में नहीं आएगा, एरर शो करेगा, राइट। तो यहाँ पे अपने पर देख सकते हैं स्क्रिप्ट के अंदर हमने पहले क्या किया है, पहले jQuery का फाइल रखा है, उसके बाद बूटस्ट्रैप का फाइल रखा है। तो इसका भी रीजन है दोस्तों कि बूटस्ट्रैप का जो जावास्क्रिप्ट फाइल होता है वो jQuery को यूज करता है, तो इसलिए पहले हमें jQuery डालना होता है, राइट। उसके बाद ही हम बूटस्ट्रैप के जावास्क्रिप्ट फाइल रखेंगे, तभी ये वर्क करेगा। नहीं तो पहले हम बूटस्ट्रैप को रख दिया उसके बाद jQuery को रखे तो jQuery उसको मिलेगा ही नहीं, तो इसलिए थोड़ा सा एरर शो करेगा, राइट। आफ्टर इंक्लूडिंग jQuery, जैसे ही आप jQuery include कर देंगे तो अगर आपका एप्लीकेशन रन कर रहा हो तो उसको हम स्टॉप करेंगे, अगेन एनजी सर्व करेंगे। ये भी नोटिस करने वाली बात है दोस्तों कि बहुत लोग क्या करते हैं कि jQuery ऐड कर लिया और फिर उसी पर सेव करके रन कराते हैं तो बोलते हैं कि हमारा वर्क नहीं कर रहा है। तो आप इस चीज को नोट कर लीजिए कि जैसे ही jQuery ऐड करते हैं तब अपने एप्लीकेशन को स्टॉप कर दीजिए, उसके बाद एनजी सर्व अगेन कीजिए, तब आपका ये ऐड हो जाएगा, इंक्लूड हो जाएगा और वर्क करने लगेगा, राइट। jQuery इंस्टॉल हो चुका है, आपने पाथ भी सेट कर लिया। अब आप इसको इजीली यूज कर सकते हैं अपने कंपोनेंट पर, जहां भी आपको यूज करना होगा वहां पर आप ये लाइन लिखेंगे import asterisk from jQuery, means कि jQuery से सारा चीज आप इस पेज पर कंपोनेंट पर इंपोर्ट कर रहे हैं, राइट। तो चलिए हम एक प्रैक्टिकल करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, इसका पाथ सेट करते हैं। मैं दिखाता हूं कि किस फोल्डर में कहां पर इसका फाइल अवेलेबल हो जाता है इंस्टॉल करते ही, और उसको कैसे सेट करेंगे पाथ को। उसके बाद हम jQuery इंपोर्ट करेंगे और एक छोटा सा एग्जांपल करके देखेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल होगा, तो इसलिए आप लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए चलते हैं प्रोजेक्ट की तरफ।
तो दोस्तों ये है प्रोजेक्ट जहां पर हम प्रैक्टिकल करेंगे। तो सबसे पहले हमने बताया कि jQuery use करने के लिए हमें क्या करना होगा कि यहाँ पर npm install jQuery dash dash save, right. अब इंटर हिट करेंगे तो थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे, ये थोड़ा सा टाइम लगता है। उसके बाद इंस्टॉल हो जाएगा आपके सिस्टम में इस एप्लीकेशन में jQuery। उसके बाद मैं दिखाऊंगा कि इसका फाइल कहाँ बनता है और उसको कैसे हम सेट करते हैं उसका पाथ, राइट। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इंस्टॉल हो चुका है, पैकेज ऐड हो गया। तो ये कहाँ पर ऐड हुआ मैं आपको दिखाता हूँ कि नोड मॉड्यूल्स के अंदर जाएंगे और इसके अंदर हम jQuery का फोल्डर ढूंढेंगे, राइट। तो jQuery के फोल्डर में जाएंगे, मैं एक दिखाता हूँ आपको, जे यहाँ पर jQuery के फोल्डर, उसके बाद डिस्ट के अंदर जाएंगे और उसके अंदर आप देख सकते हैं jQuery.min.js file available है, राइट। मीन्स कि ये आपके एप्लीकेशन में इंस्टॉल कर दिया और फोल्डर भी ऐड कर दिया jQuery का। अब आप इसका पाथ सेट करेंगे angular cli.json file के अंदर, राइट। तो चलिए चलते हैं angular cli.json file के अंदर। आप इसका पाथ याद कर लीजिए, ng मॉड्यूल के अंदर jQuery, jQuery के अंदर डिस्ट और डिस्ट के अंदर jQuery.min.js, राइट। इसको तो अब चलिए चलते हैं हम angular cli.json file के अंदर, राइट। और यहाँ पर स्क्रिप्ट प्रॉपर्टी को ढूंढेंगे। यहाँ पर angular cli.json यह पेज है, राइट। और इसमें आप स्क्रिप्ट ढूंढेंगे कि स्क्रिप्ट कहाँ पर है, राइट। तो आप देखिए यहाँ पर स्क्रिप्ट अवेलेबल है, राइट। तो इस स्क्रिप्ट के अंदर ये जो है, अभी हम इस एप्लीकेशन में कोई बूटस्ट्रैप यूज नहीं कर रहे हैं, तो केवल jQuery यूज करना है, तो हम jQuery का फाइल का पाथ यहाँ पर सेट कर देंगे, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, सिंगल डबल कोट्स के अंदर डॉट, और यहाँ पर हम क्योंकि एक फोल्डर के बाहर जाना होगा क्योंकि एनजी मॉड्यूल है, हम ऐप के अंदर हैं, राइट। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, नोड मॉड्यूल्स, मॉड्यूल्स, इसके अंदर था jQuery और इसके अंदर डिस्ट, फिर इसके अंदर jQuery dot min dot J S, right. तो हमने इसका पाथ सेट कर लिया, राइट। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको इंपोर्ट करेंगे जहां पर हमें यूज करना होगा, राइट। तो मीन्स कि दोस्तों यहीं पर अगर आप बूटस्ट्रैप भी यूज करेंगे तो इसके अंदर यहाँ पर इसके बाद यूज करेंगे बूटस्ट्रैप, ना कि पहले करेंगे, जो मैंने अभी थोड़े देर थ्री पार्ट में हमने बताया कि जो बूटस्ट्रैप का पेज आप पेज का फाइल या फाइल का जो आपका पाथ होगा जो सेट करेंगे उसको आप jQuery के बाद सेट करेंगे, राइट।
तो दोस्तों इसके लिए चलते हम क्या करेंगे, एच टी एम एल पेज पर जाएंगे और यहाँ पर हम क्या करते हैं दोस्तों कि एक हम बटन लेते हैं, उस पर क्लिक करने के बाद हम डिव बनाएंगे और डिव के अंदर हम कुछ एनिमेशन सेट करेंगे, राइट, जो jQuery के हेल्प से, राइट। तो उसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, ऐसा सिनेरियो हमने सोच लिया कि हमें क्या करना है, एक बटन लेना है, तो ये सारी चीज़ें जो पहले से आ रहा है इसको हटा देते हैं, राइट। और यहाँ पर हम लेते हैं बटन, राइट। बटन में हमने लिख लिया स्टार्ट एनिमेशन, राइट। और यहाँ पर दोस्तों क्या करेंगे कि हम एक डिव ले लेते हैं, उसमें कुछ स्टाइल सेट करना होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर लेते हैं ताकि हमारा टाइम बचेगा। यहाँ पर हमने एक डिव का स्टाइल सेट कर लिया, डिव में बहुत सारा स्टाइल लगा लिया, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, राइट। यहाँ पर बॉर्डर, सॉलिड, ये कलर, बॉर्डर रेडियस, सारी चीज हमने सेट कर लिया। आप इसको लिख सकते हैं अपने तरीके से भी, राइट। तो इस पर हमने तभी डिव लिया, राइट। अब इस पर हम क्या करेंगे, jQuery के हेल्प से इस पर हम एनिमेशन सेट करेंगे, राइट। तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर app dot component T S page पर जाएंगे और यहाँ पर हम रियल वर्क करेंगे जो कि jQuery का होगा, राइट। तो दोस्तों जैसा कि पहले मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि हमें इंपोर्ट करना होता है jQuery को, राइट। तो यहाँ पर हम लिखेंगे import, import star from jQuery, right. यहाँ पर आप import star from jQuery या फिर स्टार एज भी लिख सकते हैं, एज डॉलर, ऐसे इस तरीके से भी इसको यूज कर सकते हैं, राइट। तो दोस्तों ये हुआ, हम इंपोर्ट कर लिए, अब हमें इसको यूज करना है, राइट। तो इसको यूज करने के लिए दोस्तों हम कैसे उसको एनिमेशन सेट करेंगे यहाँ मैं, तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर कि पब्लिक ng on init, right, यहाँ पर हम लिखेंगे, यहाँ पर सी होगा पब्लिक, राइट। इसके बाद दोस्तों इसमें हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हम डॉलर का साइन लेंगे जो कि jQuery के लिए होता है, आपको पता ही है। यहाँ पर हम डॉक्यूमेंट डॉट डॉक्यूमेंट यहाँ पर डॉट रेडी, उसके बाद हम यहाँ पर फंक्शन बनाएंगे, राइट। और यहाँ पर हम लिखेंगे अगेन डॉलर बटन को यहाँ पर गेट करेंगे, बटन डॉट क्लिक, राइट। और यहाँ पर भी हम फंक्शन बनाएंगे, फंक्शन, और इस फंक्शन में हम लिखेंगे var डॉट डिव, यहाँ पर डॉट की जरूरत नहीं है, यहाँ पर डिव को हम वेरिएबल लेंगे, div equal to dollar div, right. इसके बाद हम सेमीकोलन लगाएंगे। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, div dot animated, div dot animate, right, और यहाँ पर हम पास करेंगे लेफ्ट या राइट, आप जो तरीके इधर से मूव करना चाहते हो लिख सकते हैं यहाँ पर, कॉलन 1000 px। उसके बाद हम लिखेंगे यार यहाँ पर स्लो, राइट। उसके बाद यहाँ पर फुल सेमीकोलन, उसके बाद अगेन डिव डॉट एनिमेट, यहाँ पर हम लिखेंगे फॉन्ट साइज, राइट, और यहाँ पर हम कॉलन लगाएंगे। उसके बाद हम लिखेंगे यहाँ पर फाइव ई एम, इसके बाद कॉमा अगेन स्लो, राइट। उसके बाद हम यहाँ पर सेमीकोलन लगा देंगे, यहाँ पर भी सेमीकोलन लगाएंगे, यहाँ पर भी सेमीकोलन लगाएंगे, राइट। तो ये हुआ गया हमारा फंक्शन। दोस्तों हमने क्या किया कि यहाँ पर कि Angular C L I dot JSON की फाइल के अंदर इसको हमने पाथ सेट कर दिया। एच टी एम एल पेज पर हमने एक डिव बनाया और उसका कलर, रेडियस जो भी सेट करना है सेट कर दिया। दोस्तों आप इसको टाइप कर सकते हैं देखकर इसको, राइट, या फिर अपने तरीके से एक डिव बना सकते हैं, या फिर इसका कोड आपको चाहिए तो हमारे कमेंट बॉक्स में अपना ईमेल आईडी शेयर करेंगे, हम आपको इसका कोड शेयर कर देंगे, राइट। उसके बाद हमने टी एस पेज पर गया और यहाँ पर हमने एक फंक्शन बनाया, राइट राइट, और यहाँ पर एनजी ऑन इनिट के अंदर हमने कोड लिखा, फंक्शन लिखा, इसको हमने अप्लाई कर दिया jQuery के थ्रू, राइट। यहाँ पर jQuery को आपको इंपोर्ट करना होगा, राइट। तो उसके बाद हम इसको रन कराएंगे, यहाँ पर लिखेंगे एनजी सर्व और इंटर हिट करेंगे, थोड़ा सा टाइम लगता है। तो दोस्तों यहाँ पर ये कंपाइल हो चुका है, कंपाइल सक्सेसफुली। एक चीज मैं आपको और बताता चलूँ दोस्तों कि जो हमारा ये Angular dot C dot JSON है, आप यहाँ पर देख सकते हैं डबल डॉट या सिंगल डॉट अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं कि कितने फोल्डर के बाहर लाना है। अगर सिंगल डॉट पर नहीं चलता है तो आप डबल डॉट लगा लेंगे यहाँ पर, राइट। उसके बाद हम वेब ब्राउजर में देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं आप कि यहाँ पर डिव आ चुका है, jQuery लिखा हुआ है और यहाँ पर आ रहा है स्टार्ट एनिमेशन। जैसे स्टार्ट एनिमेशन पर क्लिक करेंगे इस पर एनिमेशन अप्लाई हो जाएगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये सारे पेज पर अप्लाई हो गया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने क्या किया है दोस्तों कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक और डिव है, इसको नहीं रखना है, इसको हटा लेंगे क्योंकि दोनों डिव पर अप्लाई हो जा रहा है, इसको हटा देंगे तो अब ये प्रॉपर वर्क करेगा। इसको हम सेव करेंगे और अगेन ब्राउजर में जाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि इस तरीके से वर्क करा। स्टार्ट एनिमेशन पर जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से इस पर एनिमेशन अप्लाई हो गया, जो कि हमने कोड कर रखा है यहाँ पर, राइट। तो दोस्तों I think आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम jQuery अपने Angular 5 के अंदर यूज करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं, कैसे पाथ सेट करते हैं और कैसे इंपोर्ट करते हैं। और फिर भी आपके mind में कोई कंफ्यूजन हो दोस्तों तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों अगले वीडियो में मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much.
अगर आप बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज लेना चाहते हैं, देखिए Angular 10 सीखना और Angular 10 में काम करना बहुत आर डिफरेंट थिंग, क्योंकि अगर आप कहीं इंटरव्यू देने जाते हैं तो Angular 10 में केवल Angular 10 का ही कंसेप्ट नहीं पूछा जाएगा, या वहाँ पर आप काम करने जाएंगे तो केवल Angular 10 का नॉलेज रखने से ही आप प्रोजेक्ट नहीं डेवलप करने रहेंगे, क्योंकि इसकी कुछ सपोर्टिंग चीज़ें हैं, उसके बारे में भी आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। जैसे Angular 10 में काम करने के लिए आपको टाइप स्क्रिप्ट आना चाहिए, तो टाइप स्क्रिप्ट आना चाहिए। उसके बाद R X J S library के बारे में नॉलेज होना चाहिए, Angular material Bootstrap Angular में यूज करने आना चाहिए, ए पी आई लिखना, ए पी आई कंज्यूम करने आना चाहिए, प्रोजेक्ट के बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आप बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं, एक बहुत ही बड़े कॉर्पोरेट लेवल कंपनी में काम करना चाहते हैं, तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हम online class में ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं एंगुलर से रिलेटेड सारे चीज़ों का, जैसे कि फुल टाइप स्क्रिप्ट बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक, Angular 10, यहाँ तक कि Angular 2 से लेकर 9 तक के भी रिकमेंडेड सारे चेंजेज वो सारे बताए जाएंगे। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपने 10 सीख लिया तो 10 में ही काम मिलेगा किसी कंपनी में, हो सकता है कि 5 में मिल जाए, 6 में मिल जाए, तो इसलिए आपको उनके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए। तो इसलिए हम जब ट्रेनिंग देते हैं तो सारे कंसेप्ट आपको बताते हैं। उसके बाद एंगुलर में जो कोड होता है टाइप स्क्रिप्ट में होता है, तो पूरा टाइप स्क्रिप्ट भी आपको हम पढ़ाते हैं अपने online class में। उसके बाद हम R X J S library जो एंगुलर का हर्ट माना जाता है, बहुत लोग कम नहीं पढ़ाते हैं, उसको भी हम अपने ट्रेनिंग में प्रोवाइड कराते हैं। उसके बाद Angular material Bootstrap use करना सिखाएंगे एंगुलर के साथ। उसके बाद वेब एपीआई कंज्यूम करना, क्रिएट करना, कोई भी किसी भी लैंग्वेज में डेवलप किया हुआ रेस्ट एपीआई उसको कंज्यूम करना, सारा चीज़ हम आपको बताएंगे। उसके बाद हम प्रोजेक्ट डेवलप करना सिखाएंगे, ठीक है। Project Training में हमने वो प्रोजेक्ट चूज किया जो कि बहुत ही ट्रेंडिंग में जैसे ई कॉमर्स का एप्लीकेशन जिसमें कि सारे कंसेप्ट यूज हो जाते हैं, यहाँ तक कि payment gateway integration, every concept will be cover in this project training. तो आप बिल्कुल ही अच्छे तरीके से सीखना चाहते हैं तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर सारा चीज़ एक बार में आपको मिल जाएगा।